हेलो फ्रेंड्स, मैं Pankaj, welcome to crazy GK trick. तो फ्रेंड्स देखिए, आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही फ्रेश जीएस की सीरीज़ को यहाँ पर शुरू करने जा रहे हैं। आज देखिए यहाँ पर हम ज्योग्राफी की सीरीज़ को एमसीक्यूज फॉर्म में शुरू करेंगे। यहाँ पर देखिए ये सभी टॉपिक आपको एमसीक्यूज क्वेश्चन के माध्यम से डिस्कस करवाए जाएंगे और Indian Geography से जो भी क्वेश्चन एग्जाम में आ सकते हैं फ्रेंड्स, उन सभी क्वेश्चन को हम डिटेल में यहाँ पर पढ़ेंगे। तो देखिए आज सबसे पहले हम इस वीडियो में भारत के सामान्य परिचय को डिस्कस करने वाले हैं, इसीलिए इस वीडियो को आप ध्यान से एंड तक देखिएगा। और अगर आपको इस टॉपिक की पीडीएफ डाउनलोड करना है तो आप Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर जाकर इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, कर्क रेखा निम्न में से किस राज्य से गुजरती है? तो देखिए आप सभी जानते हैं कि साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश जो है वो कर्क रेखा कहलाता है और ये रेखा भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। इनमें से देखिए, इन आठ राज्यों में देखिए फ्रेंड्स, झारखंड एक ऐसा राज्य है जो कि कर्क रेखा पर पड़ता है, तो आंसर बी यहां पर सही हो जाएगा। भारत का कौन सा भू आकृतिक विभाग प्राचीनतम है? तो देखिए इन चारों में से फ्रेंड्स प्रायद्वीपीय पठारी जो क्षेत्र है, जो कि दक्षिण भारतीय क्षेत्र है, ये भारत का सबसे प्राचीनतम भूभाग है, तो आंसर सी। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? तो देखिए क्षेत्रफल के मामले में भारत विश्व में सातवें स्थान पर आता है फ्रेंड्स, तो आंसर डी यहां पर सही हो जाएगा। लेकिन देखिए अगर जनसंख्या की बात की जाती तो जनसंख्या के मामले में भारत चीन के बाद दूसरे नंबर पर आता है, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व में सातवें नंबर पर है। ओके, इसके बाद अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। भारत का सुदूर पश्चिमी बिंदु कौन सा है? तो देखिए भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु फ्रेंड्स 68 डिग्री 7 पूर्वी देशांतर गुजरात राज्य में स्थित है, तो आंसर सी। भारत का सुदूरस्थ दक्षिणी बिंदु कौन सा है? तो देखिए भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु इंदिरा पॉइंट है जो कि अंडमान निकोबार पर स्थित है, तो आंसर इंदिरा पॉइंट। यह भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु है। भारतीय मानक समय की याम्योत्तर रेखा किस राज्य से नहीं गुजरती? तो देखिए भारतीय मानक समय रेखा साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा है फ्रेंड्स। ये रेखा आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश तीनों राज्यों से गुजरती है। इसके अलावा मध्य प्रदेश और ओडिशा भी इस रेखा पर पड़ने वाले राज्य हैं। लेकिन देखिए ये जो रेखा है महाराष्ट्र राज्य से नहीं गुजरती, तो यहां पर आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र राज्य।
निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा म्यांमार से स्पर्श नहीं करती? तो मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम, ये तीन ऐसे राज्य फ्रेंड्स जो कि म्यांमार से टच होते हैं, लेकिन असम राज्य की जो सीमा है वो म्यांमार से टच नहीं होती। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पूर्वोत्तर की सात बहनों का सदस्य है? तो देखिए पूर्वी भारत में सात स्टेट ऐसे हैं जिन्हें सेवन सिस्टर्स के नाम से जाना जाता है। इनमें देखिए त्रिपुरा एक ऐसा राज्य है जो इन सात बहनों में शामिल किया जाता है। तो आंसर बी। भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई फ्रेंड्स 15,200 किलोमीटर है। Answer D. ओके, आगे आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पश्चिम बंगाल की सीमा कितने देशों के साथ लगती है? भारत के पश्चिम बंगाल राज्य की सीमा फ्रेंड्स तीन देशों के साथ टच होती है। इसके उत्तर में देखिए चाइना है, उत्तर पूर्व में नेपाल है और इसके दक्षिण में बांग्लादेश है। तो इस तरह तीन देशों से पश्चिम बंगाल की सीमाएं टच होती है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? वेरी सिंपल, क्षेत्रफल में भारत का सबसे बड़ा राज्य वर्तमान में राजस्थान है। Answer D. भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ है? भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा वर्तमान में बांग्लादेश के साथ है, बांग्लादेश। ओके, यहां तक के देखिए सभी क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए होंगे। आगे बढ़ने से पहले देखिए फ्रेंड्स, आप सभी के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है। देखिए फ्रेंड्स, अब आप सभी के लिए Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर मंथली करंट अफेयर्स की देखिए ई बुक अवेलेबल है, जहां पर जाकर आप इस ई बुक को डाउनलोड कर सकते हैं और कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी हमारे साथ सुनिश्चित कर सकते हैं। तो बिना देर किए आप इस ई बुक को ज्वाइन कर लीजिए। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं फ्रेंड्स। भारत का वह कौन सा स्थान है जहां बंगाल की खाड़ी, अरब सागर और हिंद महासागर मिलते हैं? तो ऐसा स्थान कौन सा है? तो ऐसा स्थान देखिए कन्याकुमारी है, जो कि भारत के तमिलनाडु राज्य में स्थित है। Answer A. यहां पर देखिए बंगाल की खाड़ी, अरब सागर और हिंद महासागर तीनों आकर मिलते हैं। भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य क्षेत्र कौन सा है? इन चार में से देखिए फ्रेंड्स, भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य क्षेत्र अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। Answer D. Konkan तट कहां से कहां तक विस्तृत है? तो देखिए फ्रेंड्स, दक्षिण भारत में जो पश्चिमी तट है, जो कि गोवा से लेकर दमन तक फैला हुआ है, इसमें देखिए महाराष्ट्र के क्षेत्र को भी ऐड किया जाता है। तो गोवा से लेकर दमन तक का जो क्षेत्र है ये कोंकण तट के नाम से जाना जाता है। तो आंसर हो जाएगा आंसर सी।
गोवा से लेकर दमन तक का जो तट है वो कोंकण तट के नाम से जाना जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए। वर्तमान में भारत का क्षेत्रफल कितना है? Very very important. देखिए वर्तमान में बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर ये भारत का क्षेत्रफल है। Answer C. भारतीय मानक समय आधारित है। तो भारतीय मानक समय के बारे में देखिए अभी हमने डिस्कस किया था, ये कितनी देशांतर है? साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। अब देखिए ये जो हाफ है ये टाइमिंग का हाफ है, मतलब तीस मिनट। तो इसीलिए देखिए बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर भारतीय मानक समय रेखा को इंडिकेट करती है। Answer C. भारत के निम्नलिखित राज्यों के समूह में से कौन सा समूह पाकिस्तान से सीमा बनाता है? तो देखिए इन सभी राज्यों में अगर हम उत्तर से दक्षिण की ओर पाकिस्तान से सीमा बनाने वाले राज्यों की बात करें तो सबसे पहला राज्य है जम्मू कश्मीर, उसके बाद आता है फ्रेंड्स पंजाब, तीसरे नंबर पर है राजस्थान और चौथा राज्य है गुजरात। तो ये चार राज्य ऐसे हैं जो कि पाकिस्तान से सीमा बनाते हैं। इसके बाद देखिए इंडियन स्टैंडर्ड टाइम और ग्रीनविच मीन टाइम में कितना अंतर है। तो देखिए ग्रीनविच मीन टाइम जो कि जीरो डिग्री देशांतर से मापा जाता है, इससे भारत का जो टाइम है फ्रेंड्स साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर वो साढ़े पाँच घंटे आगे है। तो पाँच घंटे तीस मिनट का डिफरेंस ग्रीनविच मीन टाइम और इंडियन स्टैंडर्ड टाइम में देखने को मिल जाएगा। निम्नलिखित संघ शासित क्षेत्रों में सबसे छोटा कौन सा है? तो इन चार राज्यों में देखिए लक्षद्वीप एक ऐसा राज्य है जो कि सभी केंद्र शासित प्रदेश में सबसे छोटा है। Answer D. सबसे छोटी स्थलीय सीमा भारत की किस देश के साथ है? भारत की सबसे छोटी स्थलीय सीमा की अगर हम बात करें तो ये अफगानिस्तान के साथ है फ्रेंड्स। भारत का केवल जम्मू कश्मीर राज्य ऐसा है जो कि अफगानिस्तान से टच होता है, तो अफगानिस्तान। अगला क्वेश्चन देखिए, द्वीपों सहित भारत के तट रेखा की लंबाई कितनी है? देखिए अगर हम भारत की तट रेखा में द्वीपों को भी ऐड कर दें तो 7516 किलोमीटर भारत की तट रेखा देखने को मिल जाएगी। तो आंसर बी। भारत निम्नलिखित में से किस गोलार्ध में स्थित है? तो भारत देखिए अगर हम अक्षांश से कंसीडर करें तो उत्तरी गोलार्ध में है और देशांतर से देखिए तो पूर्वी देशांतर में है। तो इस प्रकार भारत उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। Answer A. भारत की उत्तर से दक्षिण तक लंबाई कितनी है? देखिए भारत के उत्तरी बिंदु से अगर हम दक्षिणी बिंदु तक की लंबाई देखने जाते तो भारत 3214 किलोमीटर में फैला हुआ है। यह भारत की उत्तर से दक्षिण की ओर लंबाई है। Answer B.
भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितना है? तो देखिए, अगर हम विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्र की बात करें जो कि 100 परसेंट है, और अगर हम इसमें भारत के क्षेत्रफल को देखें तो ये 2.4 परसेंट है। तो 2.4 परसेंट भारत का विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का प्रतिशत है। किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा स्पर्श करती है? देखिए, इसके पहले वाले क्वेश्चन में हमने सबसे छोटी सीमा को देखा था जो कि अफगानिस्तान के साथ है। अब देखिए, अगर हम भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा की बात करें तो ये बांग्लादेश के साथ है। आंसर बांग्लादेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के किस राज्य में सबसे लंबी मुख्य भूमि तट रेखा है? भारत की सबसे लंबी तट रेखा वाला राज्य गुजरात है, जो कि भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है। आंसर बी। ओके, अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? अभी हमने इस पर डिस्कस किया था शुरुआत में ही। कर्क रेखा जो है भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। भारत की तट रेखा की लंबाई कितनी है? तो देखिए, अगर हम भारत की मुख्य भूमि की तट रेखा की अगर बात करें तो ये 6100 किलोमीटर है। इकसठ सौ किलोमीटर भारत की तट रेखा की लंबाई है। भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग पर्वतीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो भारत का जो 100 परसेंट भौगोलिक क्षेत्र है फ्रेंड्स, उसका 10.7 परसेंट क्षेत्र पर्वतीय क्षेत्र का हिस्सा है। तो आंसर ए। देखिए फ्रेंड्स, अब आप सभी के लिए Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर ये सभी कोर्सेस अवेलेबल हैं, जहां पर जाकर आप इन सभी कोर्सेस को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए, एडवांस मैथ्स, एमपीजी के कंप्यूटर ऑनलाइन कोर्स, इंग्लिश और रीजनिंग के फुल डिटेल्ड कोर्स आपको हमारी एप्लीकेशन पर मिल जाएंगे। तो बिना देर किए आप एप्लीकेशन में इन सभी कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। इंदिरा पॉइंट का अन्य नाम क्या है? तो देखिए, इंदिरा पॉइंट जो कि भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु है और जो कि अंडमान निकोबार पर स्थित है, इसे पिगमेलियन पॉइंट के नाम से भी जाना जाता है। तो पिगमेलियन पॉइंट इंदिरा पॉइंट का एक अन्य नाम है। राम सेतु निम्नलिखित में से कहां पर स्थित है? तो देखिए, राम सेतु की अगर बात की जाती तो ये भारत और श्रीलंका के मध्य में स्थित है, जहां पर देखिए पाक जलडमरू मध्य है। तो राम सेतु पाक जलडमरू मध्य में स्थित है। Answer D. निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भूमध्य रेखा के निकटतम स्थित है? तो इन चारों में से देखिए भूमध्य रेखा के निकटतम वही क्षेत्र होगा फ्रेंड्स जो कि भारत का सबसे दक्षिणी क्षेत्र है। अब भारत का सबसे दक्षिणी क्षेत्र इंदिरा पॉइंट है, जो कि अंडमान निकोबार के सबसे दक्षिण में स्थित है। तो आंसर हो जाएगा आंसर सी।
क्वेश्चन देखिए, आदम का पुल निम्नलिखित में से किन दो देशों के मध्य स्थित है? तो देखिए ये जो पुल है भारत और श्रीलंका के मध्य पाक जल डमरू में स्थित है। तो answer C, Adam bridge Bharat और श्रीलंका के मध्य में स्थित है। कौन सी अक्षांश रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है? तो देखिए कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। Answer A. भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणी नोक कौन सा है? तो देखिए फ्रेंड्स, अगर भारत के सबसे दक्षिणी बिंदु की बात करें तो वो इंदिरा पॉइंट है, जो कि अंडमान निकोबार पर स्थित है। लेकिन देखिए अगर भारत की मुख्य भूमि की बात करें तो ये केप कोमोरिन है, जो कि भारत के तमिलनाडु में भारत की मुख्य भूमि का सबसे दक्षिणी नोक है। Answer A. गारो खासी जयंतिया पहाड़ियां किस राज्य में स्थित है? तो देखिए ये तीनों जो पहाड़ियां है पूर्वोत्तर के मेघालय राज्य में स्थित है। Answer A. भारत की पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई कितनी है? तो देखिए भारत की पूर्व से पश्चिम की अगर लंबाई की बात करें तो ये 2933 किलोमीटर है। वर्तमान में भारत के किस स्थान को सफेद पानी के नाम से जाना जाता है? तो ऐसा क्षेत्र है भारत में फ्रेंड्स सियाचिन ग्लेशियर, जिसे भारत में देखिए सफेद पानी के नाम से जाना जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, जम्मू कश्मीर राज्य का वह हिस्सा जिस पर चीन का अधिकार है क्या कहलाता है? तो देखिए वर्तमान में जम्मू कश्मीर राज्य का वो हिस्सा जो कि चीन के अधिकार क्षेत्र में है अक्साई चीन के नाम से जाना जाता है। Answer D. निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किससे होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती? तो देखिए इन चार राज्यों में से उत्तर प्रदेश राज्य एक ऐसा राज्य है जिससे होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती। आंसर उत्तर प्रदेश। किस भारतीय राज्य की सीमा सर्वाधिक राज्यों की सीमा को स्पर्श करती है? तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश राज्य की जो सीमा है वो आठ राज्यों से टच होती है। देखिए इसमें दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश है, अगर हम उसको भी ऐड कर लें तो ऐसे राज्यों की संख्या फिर नौ हो जाती है, जो कि किसी भी राज्य में सर्वाधिक है। तो सबसे ज्यादा भारतीय राज्य उत्तर प्रदेश राज्य से सीमा बनाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी पर्वतमाला विश्व की प्राचीनतम पर्वतमाला मानी जाती है? तो देखिए इन चारों में से अरावली एक ऐसी पर्वतमाला है जो कि विश्व की प्राचीनतम पर्वतमाला है और यह पर्वतमाला भारत के राजस्थान राज्य में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए इन चार कथन में से सबसे पहले हम कथनों को समझ लेते हैं। भारत पूर्णतया उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, तो ये कथन बिल्कुल सत्य है।
भारत की आकृति चतुष्कोणी है, ये कथन भी यहाँ पर सत्य है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व में सातवें और जनसंख्या में दूसरे नंबर पर है, बिल्कुल सही। तो उपरोक्त में से देखिए सभी कथन यहाँ पर सत्य है, तो आंसर डी यहाँ पर सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से वह राज्य क्षेत्र कौन सा है जिसकी सीमा मिजोरम से नहीं मिलती? तो इन चार राज्यों में से देखिए फ्रेंड्स, नागालैंड एक ऐसा राज्य है जिसकी सीमा मिजोरम को टच नहीं करती। इसके अलावा म्यांमार एक देश है जो कि मिजोरम से सीमा बनाता है। असम और त्रिपुरा दो ऐसे भारतीय राज्य हैं जो कि मिजोरम से टच होते हैं। तो कौन मिजोरम से सीमा नहीं बनाता? तो ये है नागालैंड। सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत के लिए किस भाषा में किया गया? तो सबसे पहले देखिए ये जो इंडिया शब्द है ये ग्रीक भाषा में उपयोग किया गया था, तो आंसर बी। भारत का सुदूर पूर्व में कौन सा देश भारत के साथ सर्वाधिक लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है? तो देखिए सबसे पूर्वी जो हिस्सा है भारत का, वहां पर सीमा बनाने वाला भारतीय राज्य म्यांमार है, आंसर बी। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? देखिए यहाँ पर झारखंड कर्क रेखा पर स्थित है, मिजोरम और त्रिपुरा से भी कर्क रेखा गुजरती है, लेकिन मणिपुर एक ऐसा राज्य है जो कि कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है, तो आंसर मणिपुर। भारत के किस राज्य की सीमा नेपाल, भूटान और चीन तीन देशों से मिलती है? तो भारत का देखिए सिक्किम राज्य एक ऐसा राज्य है जिसकी सीमा नेपाल, भूटान और चीन तीनों देशों से टच होती है, तो आंसर डी। इसके बाद देखिए सबसे लास्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमसे पूछा गया है कि भारत के निम्नलिखित राज्यों में से उन्हें पहचानिए जहां से कर्क रेखा गुजरती है और उन्हें पूर्व से पश्चिम के क्रम में लगाइए। तो देखिए जब इन सात राज्यों को हम पूर्व से पश्चिम के क्रम में लगाते हैं फ्रेंड्स, तो सबसे पहला पूर्वी राज्य आएगा पश्चिम बंगाल राज्य, तो सबसे पहला हो जाएगा टू। इसके बाद सेकेंड नंबर पर पश्चिम बंगाल के बाद कर्क रेखा झारखंड राज्य में इंटर होती है, तो फोर, झारखंड के बाद छत्तीसगढ़ तो सेवन, और छत्तीसगढ़ के बाद मध्य प्रदेश तो फाइव, और मध्य प्रदेश के बाद गुजरात राज्य में प्रवेश करती है तो वन। अब ये सीरीज देख लीजिए किस ऑप्शन में दी गई है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन बी में इस सीरीज को पूर्व से पश्चिम की ओर फॉलो किया गया है, तो आंसर बी यहाँ पर सही हो जाएगा। क्लियर? तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हमने भारत के सामान्य परिचय के सभी क्वेश्चन को डिस्कस किया है। नेक्स्ट वीडियो में हम भारत के चैनल और उससे सटी सभी रेखाओं को डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद।